ए आज का वीडियो में ज़्यादा नोटिंग मत कर, सीधा सीधा वीडियो स्टार्ट कर, नहीं तो फोड़ कर रख देंगे। स्टार्ट कर जल्दी से।
तो दोस्तों आज का वीडियो बस उन्हीं लोगों के लिए जो लोग अपने थंबनेल को थोड़ा अट्रैक्टिव बनाना चाहते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं जो थंबनेल को यूज़ किया उसी थंबनेल को क्रिएट करके आप लोगों को दिखाऊंगा, जिसको देखने के बाद आपको थोड़ा सा नॉलेज मिल जाएगा थंबनेल को कैसे अट्रैक्टिव बनाया जाता है। सो गाइस चलिए let's go, मेरा मोबाइल के अंदर ले जाके आप लोगों को सारा कुछ दिखाता हूँ। सो गाइस सबसे पहले आप लोगों को पिक्स लैब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है और यहाँ पे ऊपर थ्री डॉट में क्लिक करके इमेज जो साइज है यहाँ पे आप लोगों को क्लिक करना है। और कस्टम साइज में क्लिक करने के बाद आप लोगों को यूट्यूब चैनल बैनर को करना है। ये यहाँ पे youtube thumbnail नहीं करना है, गौर से देख लेना है। फिर इसको डिलीट करके प्लस वाला जो आइकन है ऊपर वहाँ पे क्लिक करके गैलरी में चली जाना है आप लोगों को। और यहाँ पे मैंने दो फोटो जो है डाउनलोड करके रखा, तो इसी को मैं थोड़ा सा यहाँ पे एडजस्ट करके लगा देता हूँ। तो आप लोग भी अगर ऐसा ही मतलब आप लोग को आप लोग को मतलब सेम ऐसा थंबनेल मत बनाना, बस मैं आप लोगों को जैसे दिखा रहा हूँ ऐसे देख के आप लोग भी कुछ मेरे तरह मतलब मैं जैसे कर रहा हूँ ऐसा आप लोग भी बना सकते हो। तो गाइस ऐसे करके फिर से मैं दोबारा और एक जो फोटो है उसको भी यहाँ पे ले लेता हूँ और एडजस्ट करके यहाँ पे लगा देता हूँ। सो गाइस नीचे थोड़ा सा आप लोगों को एडजस्ट करने में थोड़ा टाइम लगेगा, जितना टाइम लगाओगे उतना अच्छा बनेगा। तो टाइम लगेगा कोई बात नहीं है, लेकिन आपका थंबनेल थोड़ा अट्रैक्टिव दिखना चाहिए, तो इसके लिए थोड़ा सा टाइम वेस्ट हो तो कोई बात नहीं। फिर से मैं यहाँ पे गैलरी में चले जाऊँगा और यहाँ पे मेरा जो लोगो है उसको सिलेक्ट करके यहाँ पे ले लूँगा गैलरी से, और इसको क्रॉप करके जो है जो हमारा जो सर्कल है उस ऐसे करके मतलब जो लोगो है वो थोड़ा गोल गोल दिखना चाहिए, तो इसीलिए इसको सर्कल करके यहाँ पे काट करके थोड़ा सा आइकन मतलब एडजस्ट करके यहाँ पे बैठा देना है आप लोगों को। तो बैठाने के बाद यहाँ पे एडजस्ट हो जाने के बाद आप लोगों को क्या करना है, सो गाइस ये काम होने के बाद यहाँ पे स्ट्रोक वाला जो हमारा ऑप्शन है यहाँ पे स्ट्रोक में क्लिक करके इसको एनेबल कर देना है। करने के बाद यहाँ पे रेड कलर को आप लोगों को चूज़ कर लेना है, थोड़ा इसको स्ट्रोक जो है बढ़ा लेना है आप लोगों को। फिर आप लोगों को यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करके शैडो में चले जाना है, यहाँ पे ब्लैक वाला जो शैडो है इसको सिलेक्ट कर लेना है, तो देखने में थोड़ा अट्रैक्टिव लग जाएगा जो लोगो है हमारा। और ये जो तीनों फोटो है सेम प्रोसेस आप लोगों को यहाँ पे करना है। करने के बाद यहाँ पे सबको लॉक कर देना है लेयर में जाके। करने के बाद यहाँ पे प्लस वाले आइकन को क्लिक करके फिर से दोबारा यहाँ पे आ जाना है। एक बैकग्राउंड जो है आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है। तो गाइस यहाँ पे मेरा जो है ये वाला एक बैकग्राउंड मैंने ले लिया, तो इसको यहाँ पे एडजस्ट करके आप लोगों को लगाना है। तो एडजस्ट करना बहुत ही आसान है और थोड़ा टाइम लगता है, तो एडजस्ट करने में बहुत ही मुश्किल भरी तो कुछ काम नहीं है। बस यहाँ पे आप लोगों को बढ़ाना है, इसको स्क्रॉप कर करके यहाँ पे जो है थोड़ा थोड़ा करके एडजस्ट एडजस्ट कर करके आप लोगों को दिखा देख लेना है। और अपना जो थंबनेल है पूरा मतलब आपका जो थंबनेल का जितना भी एरिया है पूरा कवर होना चाहिए। और इसमें जो हमारा जो इफेक्ट है, जो बैकग्राउंड का जो इफेक्ट, वो ऐसा लगना चाहिए थोड़ा अट्रैक्टिव, जहाँ पे हमारा जो लोगो है पूरा सेम टू सेम सही जगह में बैठना चाहिए। सो गाइज़ अगर ये वाला मतलब बैकग्राउंड अगर आप लोगों को पसंद नहीं आता तो इसको भी डिलीट कर सकते हो आप लोग, और डिलीट करने के बाद दोबारा फिर से एक बैकग्राउंड आप लोग लगा सकते हो। तो मैं सिंपल सा एक दूसरा बैकग्राउंड यहाँ पे लगा दिया, तो वो वाला मुझे पसंद नहीं आ रहा था इसलिए। सो गाइस करने के बाद यहाँ पे हमारा जो है और एक मतलब फ़ोटो है जो सब्जेक्ट है, यहाँ पे गैलरी में आके फिर से दोबारा इसको सिलेक्ट करके ले लेता हूँ। तो इसको थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ मैं इधर। तो बढ़ाने के बाद यहाँ पे एडजस्ट करके यहाँ पे साइड में लगा देता हूँ। इसको करने के बाद आप लोगों को जो है नीचे लेयर में चली जाना है। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे जो हमारा मार्क्स वाला जो ऑप्शन है इसको यहाँ पे एनेबल करके यहाँ पे एडजस्ट करके इसको थोड़ा सा साइड में ले आना है आप लोगों को। करने के बाद इसको नीचे आ जाना है और इधर थोड़ा सा इसको एडजस्ट करके यहाँ पे भी लगा देना है। करने के बाद यहाँ पे फिर से दोबारा यहाँ पे आना है और इसको जो है आप लोगों को यहाँ पे एडजस्ट करके ऊपर नीच करके जो है मतलब ऊपर वाला जो है हमारा जो डंडा जैसा दिख रहा है उसको थोड़ा खींच के ऊपर कर देना है और नीचे वाला को थोड़ा सा खींच के इधर नीचे कर देना है। तो करने के बाद ये जो लाइन है थोड़ा ट्रायंगल जैसा लाइन बना लेना है आप लोगों को, देखने में अट्रैक्टिव लगता है ये जो ट्रायंगल। और कुछ भी करके ऐसे आप लोगों को बस एडजस्ट करके लगा देना है। तो जल्दबाजी में आप लोगों को बस ऐसे ही करके दिखा रहा हूँ, आप लोगों को जितना टाइम मतलब लगे लगने देना तो बस आप लोगों को सही सलामत यहाँ पे जो काम करना है। तो करने के लिए मतलब बहुत ही अच्छा लगता है, अट्रैक्टिव बन जाता है। यहाँ पे हमारा जो सब्जेक्ट है और यहाँ पे स्ट्रोक में आके इसी सब्जेक्ट के ऊपर आप लोगों को स्ट्रोक में क्लिक करके कोई भी एक कलर को सिलेक्ट करके इसको थोड़ा बढ़ा लेना है स्ट्रोक को। और करने के बाद इधर मैंने येलो रखा और करने के बाद यहाँ पे जो शैडो वाला है वो शैडो वाला का भी एनेबल कर देना है। यहाँ पे वाइट या फिर ब्लैक या फिर आपको जो भी पसंद आए अपने जो बैकग्राउंड है वहाँ पे जो जचता है उसी को यहाँ पे आप लोगों को लगाना है एडजस्ट करके। सो गाइस देखने में बहुत ही यूनिक लगता है और अट्रैक्टिव भी बन जाता है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा येलो वाइट रख लेता हूँ तो देखने में शानदार लगता है। और ये जो कलर है ये आप लोग बाद में भी चेंज कर सकते हो, बहुत ही आसान तरीका है और जितने बार चाहो उतने बार चेंज कर सकते हो, कोई ऐसे ये नहीं। तो यहाँ पे फिर से प्लस वाले आइकन में आके जो टेक्स्ट है हमारा टेक्स्ट एडिट में क्लिक करके कुछ टेक्स्ट लिखना है। तो यहाँ पे मैं लिख देखता हूँ कि अट्रैक्टिव। करने के बाद यहाँ पे हमारा जो टेक्स्ट है, जो फॉन्ट है, इसका फॉन्ट चेंज करूँगा और फॉन्ट स्टाइल चेंज करना भी बहुत ही आसान है। थोड़ा स्क्रॉल करके आप लोगों को आ जाना है फॉन्ट में। तो यहाँ पे हमारा जो है फॉन्ट यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे जो है हमारा माई फॉन्ट, यहाँ पे मैंने बहुत सारा फॉन्ट को जो है मतलब सेव करके रखा। तो यही वाला फॉन्ट को मैं ले लेता हूँ जो देखने में थोड़ा अट्रैक्टिव लगता है। तो करने के बाद आप लोगों को अब कलर में चली जाना है। कलर में जाने के बाद ग्रेडियंट में चली जाना है। ग्रेडियंट वाला जो कलर है यहाँ पे मैंने कुछ ऐसा सिलेक्ट करके रखा, आप लोग इसको चेंज कर सकते हो। तो मैं इसको थोड़ा सा चेंज करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले मैं इसका कलर वलर थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ। इधर ये वाला कलर मुझे पसंद नहीं आ रहा है। तो करने के बाद इधर आप लोगों को जो है ये वाला जो स्ट्रोक है, स्ट्रोक को है इधर एनेबल कर देना है। तो जो हमारा जो फॉन्ट है स्टाइल वो थोड़ा सा मतलब देखने में अट्रैक्टिव लग जाता है और भी देखने में। तो करने के बाद इसका शैडो भी आप लोगों को एनेबल कर देना है। शैडो भी यहाँ पे है, तो शैडो ब्लैक या फिर वाइट रखना अपने जो बैकग्राउंड के हिसाब से रखना आप लोगों को पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने येलो कर दिया, तो कुछ भी कलर आप लोग रख सकते हो। तो <clears throat> करने के बाद हमारा जो है ये वाला को जो जो हमारा जो बैकग्राउंड का जो मतलब फॉन्ट का जो बैकग्राउंड है उसको शैडो जो है वो कर सकते हो, और एंड स्क्रीन का जो शैडो है वो भी आप लोग यहाँ पे कर सकते हो। तो करने के बाद ये सारा कुछ काम करने के बाद अपना जो फॉन्ट है उसको थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाने के लिए और भी बहुत कुछ यहाँ पे आप लोगों को मिल जाता है, कर लेना। तो देख के तो फिर से मैं टेक्स्ट में क्लिक करूँगा और दोबारा सा एक कर मतलब हमारा जो फॉन्ट है वो कर लूँगा। तो <clears throat> यहाँ पे आप लोग जो है कलर का जो स्टाइल है वो चेंज कर सकते हो, ऊपर नीचे कुछ भी। तो मैं थोड़ा सा वो भी दिखा देता हूँ, अगर आप मतलब टाइम लगे कोई बात नहीं है, लेकिन आप लोगों को एक ही वीडियो में थोड़ा थोड़ा करके जानकारी दे सकता हूँ <laughs> तो आप लोगों के अच्छा ही के लिए। तो ये वाला जो है ना और भी देखने में अट्रैक्टिव लग रहा है उस पहले वाला से कई गुना ज़्यादा। तो ये वाला आपको भी आप लोग कर सकते हो। तो इसको लॉक कर देता हूँ। दूसरे जो है हमारा टेक्स्ट, वहाँ पे टेक्स्ट में क्लिक करके दोबारा इधर आ जाता हूँ। टेक्स्ट में एडिट वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे पेंसिल वाला, वहाँ पे क्लिक करके मैं थंबनेल लिख देता हूँ। तो यहाँ पे हो गया हमारा थंबनेल। और लिखने के बाद इधर थोड़ा एडजस्ट करके बड़ा कर देता हूँ। फिर जाके हमारा जो माई फॉन्ट है यहाँ पे फॉन्ट में जाके माई फॉन्ट में जो मुझे अच्छा लगता है ये वाला, तो ये वाला को मैं जो कर लिया, हमारा जो फॉन्ट है यहाँ पे सिलेक्ट हो चुका है। तो गाइस यहाँ पे तो मतलब डिटेल्स में आप लोगों को नहीं बता सकती कि कितना बहुत टाइम लग जाएगा। इसी वीडियो को शूट करने में मुझे बहुत टाइम लग रहा है। तो आप लोग जो कर रहा हूँ वो आप लोगों को ध्यान से देखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आने के बाद जो हमारा कलर है ग्रेडियंट वाला, इसको यहाँ पे एनेबल करके इसका कलर थोड़ा चेंज करके मैंने यहाँ पे लगा दिया। आप लोगों को थोड़ा थोड़ा सा से समझ में आ रही होंगे, तो मैं ज़्यादा कुछ आप लोगों को डिटेल्स में नहीं दिखा रहा हूँ। और यहाँ पे आप लोगों को जो है इसका बैकग्राउंड भी रख देना है और जो स्ट्रोक है स्ट्रोक भी एनेबल कर देना है। करने के बाद ये हमारा जो थंबनेल है बन के अभी फ़िलहाल रेडी हो चुका है। और यहाँ पे आप लोगों को कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। फ़िलहाल जो कुछ भी है मतलब थोड़ा सा देखने में तो अट्रैक्टिव बन रहा है। तो गाइस इसके ऊपर और और भी वीडियो लाऊंगा छोटा छोटा पार्ट करके। इसमें आप लोगों को बस एक करके दिखाया। तो यहाँ पे अल्ट्रा करके इसको सेव भी कर लेना है, आप लोगों को पता ही होगा आप लोगों को। तो भाई लोग थोड़ा सा वीडियो हो गया है लंबा। तो दोस्तों अगर ये वाला वीडियो आप लोग आप लोगों को पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चल तो चलिए दोस्तों ऐसा ही धमाकेदार वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।